हेलो दोस्तों स्वागते आफ सभी का फिर से आमारे चानल स्विजी इंफॉर्मर और गेमर पर आज हम देखने जारे सिविक्स का फर्स चाप्टर जो की है भारतिया सविधान देखिए प्रश्न पहला राष्टरवादी आम्दुलन ने इस विचार का समर्थन किया कि सभी वयस्कों को मत देने का अधिकार होना चाहिए क्यों उत्तर क्योंकि सभी वयस्का नागरिकों का निरने प्रक्रिया में भागीदारी देने के लिए है लोकतांत्र में नागरिकों की भागीदारी और सहमती को महत्व दिया जाता है नागरिकों की भागीदारी और सहमती सारवभोमिक वैस का मताधिकार से हो सकती है देखिए प्रश्न दो बंगल में 2004 के संसदिया चुनावक शेत्र का नक्षा दिया गया है इस नक्षे में अपने राज्य के चुनावक शेत्र को परचानने का प्रयास करें आपके चुनावक शेत्र के सांसद का क्या नाम है आपके राज्य से सांसद में कितने सांसद जाते है कुछ निर्वाचन शेत्र को हरे और कुछ नीले रंग में क्यों दिखाया गया है देखिए यहाँ पर आप नक्षा देख सकते हैं यह जो सफेद रंग में है वो सामान्य जो थोड़ा सा ग्रे रंग में है वो अनसुचित जाती और जो पूरा ब्लैक रंग में है वो अनसुचित जाती देखिए इसका उत्तर देखिए सांचादिया चुनावक शेत्र का मान शेत्र पहला विद्धार्थीजिस राजजिस चुनावक शेत्र में आते हैं उसी के अनुसर सोयम उत्तर दे हरे रंग के निर्वाचन शेत्र को अनुसुचित जाती के लिए आरक्षित किया गया है देखिए अगला अध्य एक में आपने पड़ा था कि भारत में प्रचलित संसदिया शासन व्यवस्था में तीन स्तर होते हैं इन में से एक स्तर संसद केंद्र सरकार तथा दुसरा स्तर वीविन्न राजय सरपारों के लिए होता है ऊपर एक खाली तालिका दिये है और नीचे उसके उत्तर दिये है पेला देखे, कौन सा राजनितिक दल अभी सत्ता में है। केंदर सरकर का राजनितिक दल अभी भाज़प है। आप अपने राज Sta के अनुसर लिख सकते हैं। हमारा राजजा जो की महाराष्टर है। उसमें अभी शीू सेना का दल है। शीू सेना सरकार। आपके सेत्र में निर्वाचित प्रतिनी दी कौन है? आपने लोग सबा के सेत्र के अनुसर छात्र स्वयम करें वेसा तो केंदर सरकार अभी नरेंद्र मोधी जी है और राज्य सरकार हमारे यहां तो अभी श्री उद्धाव ठाकरी जी है अभी कौन सा राजनितिक दल विपक अगले चुनाव का कब हुए थे राज्य क्यावन शार स्वयम करें चैंद्र सरकार 2009 में अगले चैंद्र करना स्ब्सक्राइब करना ना पूले